हेलो वर्गो, वर्गो यानि कन्यारासी, मैं सुरे स्वाट रिप्लाइस इंदी टैर से, तो आज हम वर्गो यानि कन्यारासी के लिए 72 आवर्स करंट फिलिंग वाली जन्रल आप रिडिंग करेंगे, ये रिडिंग जन्रल है, तो आप पर मैच हो भी सकती है, नहीं भी हो सकत जिस पर जितनी मैच होती है प्लीज आप एक्सेप्ट कर सकते हैं संसाइन, मुंसाइन या नामराशी जिसे चाहें आप देख सकते हैं अगर आप परसनल लेडिंग चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल्स दी गई हैं वहाँ जाकर चेक कीजीगा, कोई भी कन्फूजन डाउट होने पर वर्टस अप मैसेज के जरीए आप इसे कलियर कर सकते हैं तो वर्गो इसमें सबसे पहले देखेंगे कि जो आपके परसन हैं उनकी आपके लिए करन्ट फिलिंग्स क्या हैं फिर देखेंगे कि आपके अपने परसन के लिए फिलिंग्स क्या हैं और आपके परसन इसमें अगले 72 आवर्स में क्या एक्शन लेंगे और इस रिस्ते की गाइडेंस क्या रहेगी तो चलिए चलते हैं वर्गो के परसन की current feelings देखते हैं वर्गो के लिए क्या है वर्गो के परसन की current feelings वर्गो के लिए right now the chariot the tower seven of cups and bottom of the deck the star तो वर्गो जो आपके person है वोने मैसु सोरा वो इस रिस्ते को लेकर काफी confused हैं काफी परेशानी और दुविदा में हैं हाला कि उनके पास बहुत सारे option है उनके पास बहुत सारे रिस्ते भी आई हुए हैं लेकिन वो परेशान है क्योंकि वो इस रिस्ते में जो पनौती बादाय रुकावटे दिकते आई हैं वो उसको handle नहीं कर पा रहे हैं उनको लगता है कि वो काफी confused हैं लेकिन समय के साथ वक चीजे हील होंगी और नए सिरे से एक beginning एक शुरवात इसमें हो सकती है उनको लगता है कि ये रिस्ता उनके लिए एक भरम जाल माया जाल हो सकता है काफी परेशानी और दुविधाई इन रिस्तों में हो सकती हैं जो उनको बहुत सारे रिस्ते दिखाई दे रहे हैं तो इस जो चक्राज हैं जो बिखरे पड़े वे हैं जो ब्लॉक्ट हो चुके हैं ताकि धीरे धीरे करके वो चक्राज अन ब्लॉक हो जाए और आगे बढ़ने में उनकी मदद दे तो और वो इस रिस्ते में करेच, हिमत और सास के साथ बिना गिवब किये बिना हार माने, टुथ के के साथ एक डिटर्मिन बंदे की तरह, एक वोरियर फर्सन की तरह आगे बढ़ना चाहते हैं, उनको लगता है कि अगर वो गिवब नहीं करेंगे, हार नहीं मानेंगे, डिटर्मिनेशन के साथ आगे बढ़ेंगे, तो ये रिस्ता रियोनियन, रिकॉंसिल हो सकता है, फिर स इस रिस्ते में एक नई बिगनिंग, एक नई शिर्वात चाहते हैं, उनको लगता है कि अगर वो हीलिंग करेंगे, मेडिटेशन करेंगे, स्प्रिच्वल ग्रोथ करेंगे, तो ये रिस्ता आगे बढ़ने में उन्हें मदद मिलेगी, क्योंकि जो भी गिले सिक्वे, जो बात है, रुकाउटे आई हैं, वो हील होंगी, और किसी सुप्रियर, किसी एल्डर, किसी की मदद लेंगे, तो आगे बढ़ने में जो ये ग्रे हैं, वो बैलन्स होंगे, स्टेबलेटी आएगी, और ये रिस्ता आगे जाकर कोल्डर स्टार होगा, कोई भी कन्फिजन, इसे ये रिस्ता आगे बढ़ सकता है, स्ट्रोंग और मजबूर हो सकता है, तो आप देखते हैं, आप अपने परसन के लिए क्या मैसुस करते हैं, आपकी फिलिंग्स क्या हैं, आप क्या सोच रहे हैं, एट आप कप्स, नाइट आप स्वार्ड्स, दा हर्मिट एंड स्टेंथ, तू वर्गो, आप अपने परसन के लिए महसुस कर रहे हैं, कि अभी आपको उन चीजों से लेट गो कर देना चाहिए, जो इस रिस्ते में रुकाउटे बने हुई हैं, बाधाएं दे रही हैं, द मजबूर कर रही हैं, तो उन चीजों को लेट गो करते हुए, आप थोड़ा सा अपने आपको स्पेस देंगे, हीलिंग और मेडिटेशन करेंगे, अपने आपको थोड़ा सा अकेले में समय पिताने का मौका देंगे, क्योंकि आपको लगता है कि अगर आप हीलिंग करेंग करेंगे, खुल कर बाते करेंगे, तो चाहे रिस्ता बने या ना बने, लेकिन रिस्ता अगर बनता है तो मजबूत और स्ट्रोंग होगा, फ्यूचर में कोई परेशानी, कोई दिक्कत नहीं होगी, इसलिए अपने अंदर का डर बाहर निकालते हुए, ओनेस्टी, इमानद और लोयल्टी के साथ आप इस रिस्ते में आगे बढ़ना चाते हैं, इस रिस्ते में आप बिगनिंग और शिरवात करने के बारे में सोच रहे हैं, ताकि धीरे धीरे करके जो परेशानी, जो दूबीद आए हैं, वो खतम हो सकें, और अगर आप हीलिंग और मेडिटेशन क परोद करेंगे, तो आपके जो रिस्ता रुक और थम चुका है, उसे आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी, आप स्ट्रोंग और मजबूत होंगे, और अपने जिम्मेदारियों को समझेंगे कि रिस्ता आपके लिए कितना इंपोर्टेंट, कितना जुरूरी है, तो ऐसा अपने परसन के लिए फील कर रहे है, ऐसा आपको मैसुस हो रहा है, तो देखते हैं अगले 72 आवर्स में आपके परसन क्या एक्शन लेने वाले हैं, वर्गो के परसन वर्गो के लिए क्या एक्शन लेंगे, चलिए देखते हैं, तू आप स्वाट्स, टू आप कप्स, एंद फॉर आप कप्स तो वर्को जो आपके परसन है अभी आपका बेसबरी से वेट औरिंज जार कर रहे है कि कब आपके तरफ से गुड नू जाएगा, गुड मैसेज जाएगा, कभी चीजें सही होंगी, कभी आप मिलेंगे और कब ये चीजें सही होंगी तो अपनी तरफ से वो अभी क्रोस मार्क पर हैं, आँकों पर पटिया बंदी हुई हैं, वो ना तो इधर का डिसाइड कर पा रहे हैं, अभी वो कन्फूजन की स्टेट में हैं, क्योंकि अहला कि उनके पास और ओप्शन भी हैं, और लेकिन वो अभी एंजाइटी और स्ट अभी वो प्रेशान और तुबीदा में हैं, कोई भी एक्शन भो लेने में समर्थ नहीं हैं, इसलिए वो आप से चाहते हैं, कि आप इस कन्फूजन से बाहर निकलें, और इस रिस्ते को सौल मेट बनाएं, ताकि अगर आप इसमें समय रहते एक्शन लेंगे, आँखों से तो वो रिस्ता आगे बढ़ेगा और एक अच्छा पेर, एक अच्छा जोड़ा साबित होगा, यूनिवर्स की ब्लैसिंग्स मिलेंगी, अगर मेस्कुलियन और फेमिलियन अनरजी एक दुसरे के साथ कॉंप्रोमाईज करते हैं, मेल मिला बना कर चलते हैं, और तो ये रिस मेल रिस्ता जोड़ा, एक अच्छा पेर, साबित हो सकता है, पॉल्मेट हो सकता है, जनम जनमांतर का रिस्ता बन सकता है, तो ऐसा वो आप से चाहते हैं कि जब तक वो कन्फ्यूज़्ज़ ने जब तक वो क्रोस मार्क पर हैं, तब तक आप उसमें आगे बढ़ें, और इ अपनी तरफ से कोई action इसमें नहीं लेते दिखाई दे रहे हैं, वो चाह रहे हैं कि या तो आप जब तक वो फ्रेशान और दुखी हैं इसमें बेट और इंज जार करें, या फिर आप इसमें action लें और इस रिस्ते को soulmate बनाएं, देखते हैं universe की क्या message या guidance है, universe क्या message या guidance द universe काइड करना चाहते हैं कि motherly healing कीजिए, meditation कीजिए, spiritual growth कीजिए, ताकि जो भी इसमें negativity है वो खतम हो, और honesty, इमानदारी और loyalty के साथ, बिना किसी के साथ, चल कपट किये, बिना किसी हेरा फेरी के, बिना किसी दोकादड़ी के, बिना किसी mind game manipulation के, एक तुसरे की भाणा को समझ और जो भी manifestation आप कर रहे हैं, जिसके लिए आप बहुत दिनों से manifestation कर रहे थे, कि एक दुसरे से माफिय मांग ली जाए, एक दुसरे को समझा जाए, और इस रिस्ते को आगे बढ़ा जाए, तो वो आपकी manifestation पूरी होगी, आपकी दिली तमन्ना पूरी होगी, अगर आप बि एक दुसरे के लिए ये डिसाइड करते हैं कि वो आगे कोई भी उनकी तरफ से कोई भी confusion नहीं होगी, कोई भी प्रेशानी, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, वो इसमें इसमें इसको घर बनना, घर बसना, stability, खुशाली, नेम और फेम, सारे चीज़े चाहते हैं और इस रिस् fruitful और कामयाब बनाने के लिए ready हैं, तैयार हैं, इसमें commitment वगईरा देने के लिए ready हैं, तो अगर आप एक दुसरे के लिए commitment देंगे और fruitful और कामयाब इस रिष्टे को ये रिस्टा बन सकता है, एक family एक परिवार ये बन सकता है, अगर आप बिना किसी हेरा-फेरी, बिना कि किसी दोका दड़ी के healing करेंगे meditation करेंगे spiritual growth करेंगे तो जो जिसके लिए आप इतने दिनों से manifestation कर रहे थे वो manifestation पूरी होगी और एक दुसरे से माफी मांगते वे आगे बढ़ेंगे तो आपकी दिली तमन्ना आपकी wishful fill हो सकती है fruitful ये रिस्ता हो सकता है काम्याबी की तरफ बढ़ सकता है लेकिन आपको कोई हेरा फेरी कोई दोका दड़ी कोई चालबाजी कोई राज कोई mystery कोई रहसे एक दुसरे के पड़ती नहीं रखना है कोई भी mind game manipulation एक दुसरे के साथ नहीं खेलनी है तब ही चीज़ें सही होंगी ज सब्सक्राइब करें कमेंट्स करना ना भूलें इसे मोटिवेशन मिलता है help मिलती है वीडियो बनाने में मदद मिलती है तो फिर नहीं वीडियो के साथ मिलेंगे तब तक के लिए है पी रहें खुछ रहें नमस्ते थैंक यू सो मॉच